नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel TV shows videos में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। तेजस्वी प्रकाश की अनकही सफलता की कहानी। रियलिटी शो बिग बॉस 15 फीट की विजेता बनने के बाद पर्दे पर नागिन बनी एक्ट्रेस तेजस्वी प्रकाश किसी पहचान की मोहताज नहीं है। आज यानी टीवी के साथ साथ अब फिल्म इंडस्ट्री में भी तहलका मचाने को तैयार तेजस्वी प्रकाश ऐशो आराम से भरी जिंदगी जीती हैं। तेजस्वी प्रकाश बिग बॉस 15 फीट से पहले भी कई टीवी शो कर चुकी हैं। तेजस्वी प्रकाश ने अपने मॉडलिंग करियर की शुरुआत साल 2012 में की थी। साल 2013 में तेजस्वी टीवी शो संस्कार धरोहर अपनों की में नजर आई, जिसमें उन्होंने धारा वैष्णव की भूमिका निभाई। इसके बाद वह स्वरागिनी जोड़े रिश्तों के सुर, पहरेदार पिया की, रिश्ता लिखेंगे हम नया, कर्ण संगिनी और सिलसिला बदलते रिश्तों का में नजर आई। इसके अलावा वह रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी 10 फीट में नजर आई। तेजस्वी ने टीवी शो के अलावा म्यूजिक वीडियो और वेब सीरीज में भी काम किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तेजस्वी प्रकाश नागिन 6 फीट में एक एपिसोड के लिए 2 लाख रुपए चार्ज करती हैं। टीवी शो के लिए मोटी फीस चार्ज करने वाली तेजस्वी स्पॉन्सर के लिए भी मोटी रकम वसूलती हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक तेजस्वी अपने हर सोशल मीडिया पोस्ट से 10 से 15 लाख रुपए कमाती हैं। टीवी शो के लिए मोटी फीस चार्ज करने वाली तेजस्वी स्पॉन्सर के लिए भी मोटी रकम वसूलती हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक तेजस्वी अपने हर सोशल मीडिया पोस्ट से 10 से 15 लाख रुपए कमाती हैं। तेजस्वी प्रकाश के पास मुंबई से लेकर गोवा और दुबई तक अपना घर है। तेजस्वी ने करण कुंद्रा के साथ दुबई में एक आलीशान अपार्टमेंट खरीदा था, जिसकी कीमत 2 करोड़ रुपए बताई जाती है। कारों की बात करें तो तेजस्वी के पास ऑडी क्यू चार कार है, जिसकी कीमत करीब 1 करोड़ रुपए है। इसके साथ ही उनके पास एक काले रंग की लग्जरी कार भी है, जिसकी कीमत भी लाखों में है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।